किसी ने बड़ी कमाल की बात कही है दोस्तों, क्यों रुक जाते हो चार दिन की मेहनत के बाद, अरे वक्त लगता है बीज को फसल बनने में। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है धर्मेंद्र वर्मा और आप देख रहे हैं आपका YouTube channel Verma technical learning. आज का हमारा टॉपिक है दोस्तों 16 मई 2022 का करंट अफेयर है। तो वीडियो को ज़रा सा भी पोज मत कीजिएगा क्योंकि सारे क्वेश्चन सेलेक्टेड और इम्पोर्टेंट हैं। यही क्वेश्चन आपको डायरेक्ट एग्जाम हॉल में देखने को मिलेंगे। अगर आप CGPSC, CG Vyapam, data entry operator, patwari, hotel अधीक्षक, एसएससी, बैंकिंग या फिर किसी भी कंपटीशन एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिए। साथ ही साथ बेल आइकन को भी आप ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि मेरी हर नए लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचते रहें। तो आइए स्टार्ट करते हैं। आज का हमारा पहला करंट अफेयर क्वेश्चन है, आगामी कृष्ण जन्माष्टमी की छत्तीसगढ़ सरकार द्वारा शुरू किए जा रहे वृहद वृक्षारोपण अभियान को क्या नाम दिया गया है? हरेली, हरियाण, छाम, कृष्ण कुंज या फिर इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर इसमें हमारा आएगा दोस्तों Krishna Kunj, option number three इसका करेक्ट आंसर आएगा। सेकंड क्वेश्चन पे ध्यान देंगे, छत्तीसगढ़ में कब तंबाकू मुक्त शैक्षिक संस्थानों को सम्मानित किया जाएगा? 15 अगस्त 2022, 2 सितंबर 2022, 26 जनवरी 2023 या फिर इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर इसमें हमारा आएगा दोस्तों 15 अगस्त 2022 को। 15 अगस्त स्वतंत्रता दिवस के मौके पर तंबाकू मुक्त शैक्षिक संस्थानों को सम्मानित किया जाएगा। तंबाकू मुक्त छत्तीसगढ़ बनाने की दिशा में राज्य सरकार की बड़ी पहल है। स्कूलों में प्रवेश स्थल पर गैर धूम्रपान क्षेत्र का सूचना बोर्ड लगेगा। शैक्षिक संस्थानों को नोडल अधिकारी नियुक्त भी होंगे। अगला प्रश्न देखिए दोस्तों, इंपॉर्टेंट है। प्रदेश के शासकीय आयुर्वेदिक विद्यालयों में प्रत्येक कौन से वार को विशेष मानसिक स्वास्थ्य ओपीडी का संचालन किया जा रहा है? गुरुवार, शुक्रवार, शनिवार या फिर रविवार। राइट आंसर इसमें हमारा आएगा दोस्तों शुक्रवार, ऑप्शन नंबर दो इसका राइट आंसर आएगा। प्रत्येक शुक्रवार को विशेष मानसिक स्वास्थ्य ओपीडी का संचालन किया जा रहा है। मानसिक समस्याओं से जूझ रहे व्यक्तियों को आयुर्वेद के माध्यम से उपयुक्त उपचार एवं स्वास्थ्य जीवन शैली के लिए नियुक्त को मार्गदर्शन किया जा रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, छत्तीसगढ़ शासन के राजस्व एवं आपदा प्रबंधन विभाग द्वारा प्रदेश के कोविड नाइन्टीन से मृत व्यक्तियों के आश्रितों को आर्थिक अनुदान सहायता उपलब्ध कराने के लिए राज्य आपदा मोचन निधि में कितने रुपए की राशि आवंटित किए गए हैं? आठ करोड़ साठ लाख रुपए, नौ करोड़ सत्तर लाख रुपए, ग्यारह करोड़ तिरानवे लाख रुपए या फिर इनमें से कोई नहीं। आंसर में क्या टिक मार लगाओगे दोस्तों? तीन नंबर को सिलेक्ट करोगे, ग्यारह करोड़ तिरानवे लाख रुपए। अनुदान सहायता राशि भुगतान आश्रितों के बैंक में डी डीबीटी के माध्यम से करने के निर्देश कलेक्टर को दिए गए हैं। अगला प्रश्न देखिए, छत्तीसगढ़ में कहाँ हमर गांव हमर गौठान खेलबो नाचबो लाइका महतारी सियान कार्यक्रम का आयोजन किया है? ग्राम बेलखुरी में, ग्राम सरंगपाल में, पेंड्रा रोड में या फिर इनमें से कोई नहीं। आंसर में किसे टिक मार लगाओगे दोस्तों? ग्राम सरंगपाल, ऑप्शन नंबर दो इसका करेक्ट आंसर आएगा। पॉइंट ऑफ व्यू के हिसाब से समझते हैं। ग्राम सरंगपाल के गौठान में हमर गौठान सरंगपाल में हमर गांव हमर गौठान खेलबो नाचबो लाइका महतारी सियान कार्यक्रम का आयोजन किया है। संसदीय सचिव एवं कांकेर विधानसभा क्षेत्र के विधायक श्री शिशुपाल शौर्य के मुख्य आतिथ्य के जनपद पंचायत कांकेर ग्राम सरंगपाल के गठन में कार्यक्रम का आयोजन किया गया है। अगला प्रश्न देखिए, इंपॉर्टेंट है। छत्तीसगढ़ से महाराष्ट्र और निम्न में से किस राज्य को जोड़ने के लिए पहली अंतर अंतर्राज्यीय सरकार बस शुरू की है? उड़ीसा, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश या फिर इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर इसमें हमारा आ जाता है दोस्तों तेलंगाना, ऑप्शन नंबर दो को आप लोग सिलेक्ट करेंगे। छत्तीसगढ़ से महाराष्ट्र और तेलंगाना को जोड़ने के लिए तेलंगाना राज्य परिवहन की यात्रा बस शुरू की गई है। छत्तीसगढ़ को तेलंगाना और महाराष्ट्र से जोड़ने वाली यह पहली अंतर्राष्ट्रीय अंतर्राज्यीय सरकार बस है। खास बात यह है कि प्राइवेट बसों की अपेक्षा इसमें किराया बेहद कम और करीब 225 से 250 ही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए। छत्तीसगढ़ के किस जिले में पहली बार एक अनोखा दुर्लभ प्रजाति का शर्मीला सांप मिला है? दंतेवाड़ा, सुकमा, धमतरी या फिर बिलासपुर। राइट आंसर क्या आ जाएगा दोस्तों? दंतेवाड़ा, ऑप्शन नंबर ए को आप लोग सिलेक्ट करेंगे। पॉइंट ऑफ व्यू के हिसाब से समझिए, इस सांप को एरो हेडेड ट्रिंकिन के नाम से जाना जाता है। बताया जा रहा है कि छत्तीसगढ़ में इस प्रजाति का यह पहला सांप है जिसे स्नैक रेस्क्यू टीम ने बैलाडीला के घने जंगलों में छोड़ दिया है। यह बेहद ही शर्मीला किस्म का सांप होता है, इसके दांतों में जहर नहीं होता है। अगला प्रश्न देखिए, छत्तीसगढ़ हाई कोर्ट में जजों की संख्या बढ़कर अब कितनी हो गई है? बारह, तेरह, चौदह या फिर पंद्रह। राइट आंसर हमारा इसमें आएगा दोस्तों तेरह, ऑप्शन नंबर दो इसका राइट आंसर आएगा। केंद्र सरकार ने आखिरकार बार कोर्ट के सीनियर एडवोकेट सचिव सिंह राजपूत को जज नियुक्त किया है। बार कोर्ट से सीनियर एडवोकेट सचिव सिंह राजपूत तेरहवें जज बने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन।
एप्पल को पीछे छोड़कर कौन सी कंपनी हाल ही में विश्व का सबसे मूल्यवान कंपनी बन गई है? अरामको, सैमसंग, रिलायंस या फिर इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर सभी लोग जानते हैं दोस्तों, अरामको, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर आएगा। सऊदी पेट्रोल कंपनी अरामको हाल ही में एप्पल को पीछा छोड़कर विश्व की सबसे मूल्यवान कंपनी बन गई है। टेक्नोलॉजी सेक्टर से सुस्ती की वजह से जहां एप्पल के शेयरों के दाम नीचे उतरते हैं, वहीं तेल की कीमतों में लगातार तेजी की वजह से सऊदी कंपनी के शेयरों में तेजी से रफ्तार ली गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे ध्यान देंगे दोस्तों। निम्न में से किस राज्य के कृषि मंत्री जयप्रकाश दयाल ने चारा बिजाई योजना शुरू की है? महाराष्ट्र, उड़ीसा, हरियाणा या फिर छत्तीसगढ़। राइट आंसर इसमें हमारा क्या आएगा दोस्तों? हरियाणा। हरियाणा के राज्य के कृषि मंत्री जयप्रकाश दलाल ने गौशालाओं को चारा देने और आपूर्ति करने वाले किसानों को दस हजार रुपये प्रति एकड़ वित्त सहायता देने वाली यह योजना शुरू की है। इस योजना के पीछे तर्क राज्य के चारे की कमी और बढ़ते आवारा मांसपेशियों को कवर करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, छत्तीसगढ़ में किस मिशन के तहत रैली कोसा का क्रय अब समर्थन मूल्य पर छत्तीसगढ़ राज्य लघु वनोपज संघ द्वारा किया जाएगा? भेंट अभियान, रेशम मिशन, कॉटन मिशन या फिर इनमें से कोई नहीं। पुराना क्वेश्चन है दोस्तों, इसका राइट आंसर आ जाएगा रेशम मिशन, ऑप्शन नंबर दो इसका राइट आंसर आएगा। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल के निर्देशानुसार बस्तर संभाग में रेशम पालन तथा कोसा उत्पादन करने वाले आदिवासी वनवासी कृषकों के हित में महत्वपूर्ण निर्णय लिया गया है। रेशा रैली कोसा की इस साल में समर्थन मूल्य पर खरीदी की जाएगी। छत्तीसगढ़ में आठ से दस करोड़ रैली कोसा कोटोन का सालाना उत्पादन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, इंपॉर्टेंट है ये भी। देश भर के तैंतीस स्टेट पावर सेक्टर में छत्तीसगढ़ के संयंत्र कौन से स्थान पर रहे हैं? पहला स्थान पर, दूसरा स्थान पर, तीसरा स्थान पर या फिर चौथे स्थान पर। राइट आंसर देखते हैं दोस्तों, दूसरे स्थान पर, ऑप्शन नंबर दो इसका करेक्ट आंसर आएगा। अप्रैल में प्रदेश के संयंत्रों का प्लांट लोड फैक्टर जिसे पी एल एफ तिरासी दशमलव तिरासी प्रतिशत रहा है, जिसके कारण देश भर के तैंतीस स्टेट पावर सेक्टर में छत्तीसगढ़ के संयंत्र दूसरे स्थान पर रहे। अप्रैल में छत्तीसगढ़ पावर जनरेशन कंपनी के सभी संयंत्रों में बेहतर उत्पादन किया। देश के तैंतीस सेक्टर संयंत्रों का औसत पी एल एफ उनहत्तर दशमलव छब्बीस प्रतिशत रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे।
छत्तीसगढ़ के सरगुजा जिले के किस क्षेत्र को मुख्यमंत्री ने उप तहसील का दर्जा दिया है? राजापुर को, लुंड्रा को, मैनपाट को या फिर उदयपुर को? राइट आंसर हमारा क्या आएगा दोस्तों? राजापुर को। ऑप्शन नंबर ए को आप लोग सिलेक्ट करेंगे। विधानसभा सीतापुर के राजापुर को उप तहसील का दर्जा दिया है। राजापुर में स्वामी आत्मानंद अंग्रेजी माध्यम स्कूल खुलेगा। मांड नदी पर हरजापार में पुल बनेगा। हर घर नल हर योजना की शुरुआत भी की जाएगी। मुख्यमंत्री राजापुर में आयोजित भेंट मुलाकात कार्यक्रम में शामिल हुए हैं। चिरमा रोड में एन एच तिरालीस तक सड़क का निर्माण की घोषणा भी कर दी गई है। अगला प्रश्न देखिए, पूरे प्रदेश में घोषणा पुनर्वास केंद्रों में सर्वाधिक बेड ऑक्यूपेंसी के लिए कितने नंबर वन स्थान हासिल किया है? जनकपुर, उदयपुर, बिलासपुर या फिर इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर हमारा इसमें क्या आ जाएगा दोस्तों? जनकपुर। ऑप्शन नंबर एक इसका राइट आंसर आएगा। राज्य स्तर पर जारी रिपोर्ट में अप्रैल 2021 से मार्च 2022 तक सीएचसी जनकपुर में बेड ऑक्यूपेंसी रेट 136% रहा है। कोरिया जिले में पांच पोषण पुनर्वास केंद्र है। अगला प्रश्न देखिए दोस्तों, प्रदेश में नवीन अंशदायी पेंशन योजना हेतु वेतन से की जा रही 10% की मासिक अंशदान की कटौती 1 अप्रैल 2022 से समाप्त कर सामान्य भविष्य निधि नियम के अनुसार मूल वेतन का न्यूनतम कितने प्रतिशत कटौती के प्रस्ताव को सहमति दी गई है? 11%, 12%, 14%, 15%। राइट आंसर इसमें हमारा क्या आ जाएगा दोस्तों? 12%। 1 नवंबर 2004 से नियुक्त शासकीय सेवाओं के लिए नवीन अंशदायी पेंशन योजना के स्थान पर पुरानी पेंशन योजना लागू करने के निर्णय का अनुमोदन किया गया है। नवीन अंशदायी पेंशन योजना हेतु पेंशन से की जा रही 10% की मासिक अंशदायी की कटौती 1 अप्रैल 2022 से समाप्त सामान्य भविष्य निधि योजना के अनुसार मूल वेतन का न्यूनतम 12% कटौती के प्रस्ताव को सहमति दी गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे ध्यान देंगे दोस्तों। छत्तीसगढ़ से किसने डॉक्टर सुधीर शर्मा की खिताब बड़ सुघड़ बोरे बासी का विमोचन किया? मुख्यमंत्री भूपेश बघेल, राज्यपाल अनुसुईया उइके, टी एस सिंहदेव या फिर इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर सभी लोग जानते हैं दोस्तों, पुराना क्वेश्चन है, मुख्यमंत्री भूपेश बघेल। डॉक्टर शर्मा ने मुख्यमंत्री श्री भूपेश बघेल को बताया कि उन्होंने इस किताब में छत्तीसगढ़ की सांस्कृतिक पहचान बोरेबासी पर डॉक्टर खूबचंद बघेल, श्री कोदूराम दलित सहित अन्य लेखकों के लेख का कवियाओं कविताओं तथा लोक जीवन की प्रचलित बोरेबासी से जुड़ी कहावतें और मुहावरों का संलग्न किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, इंपॉर्टेंट है।
छत्तीसगढ़ में मुख्यमंत्री श्रमिक सियान सहायता योजना अंतर्गत बुजुर्ग श्रमिकों को एकमुश्त कितने रुपए की सहायता राशि प्रदान की जाएगी? दस हज़ार, बीस हज़ार, चालीस हज़ार, पचास हज़ार। राइट आंसर इसमें हमारा आ जाएगा दोस्तों दस हज़ार रुपये। इस योजना के लिए ऐसे श्रमिक पात्र होंगे जिसकी जिनकी न्यूनतम आयु उनसठ तथा अधिकतम आयु साठ वर्ष होगी। इसके साथ ही यह श्रमिक विगत पाँच वर्षों से मंडल के अंतर्गत पंजीकृत होना भी अनिवार्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे ध्यान देंगे। छत्तीसगढ़ से किन्हें कलिंगा गौरव अवार्ड से नवाजा गया है? निशा यादव, निशा सोनी, मोहिनी कश्यप या फिर इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर देख लीजिए दोस्तों, निशा सोनी को नवाजा गया है। उड़ीसा में एक बार फिर निशा सोनी ने बस्तर का मान बढ़ा दिया है। निशा ने उड़ीसा में ही आयोजित मिसेस एंड मिस ग्लोबल 2021 का खिताब अपने नाम किया था। इस बार निशा भुवनेश्वर में आयोजित कलिंगा सुंदरी में बतौर ब्यूटी शामिल हुई और वहां उन्होंने कलिंगा अवार्ड से नवाजा गया। उन्हें यह सम्मान उड़ीसा फिल्म फिल्मों में सुपरस्टार वर्षा प्रियदर्शनी और डॉक्टर चिताम्बिका ने प्रदान किया है। आज का हमारा प्रश्न देखिए दोस्तों, इंपॉर्टेंट है। केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड जिसे इंग्लिश में सीबीडीटी के चेयरमैन पर्सनल का अतिरिक्त प्रभार किसे सौंपा गया है? आपके सामने चार ऑप्शन है दोस्तों, इसका आंसर आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के बताएंगे। सेकंड क्वेश्चन पे ध्यान देंगे। छत्तीसगढ़ में अंतर्राष्ट्रीय श्रमिक दिवस के अवसर पर 1 मई 2022 को मुख्यमंत्री मितान योजना का शुभारंभ कौन करेंगे? इसका भी आंसर आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के बताएंगे दोस्तों। I hope दोस्तों करंट अफेयर आप लोगों को पसंद आया होगा, तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिए। डेली करंट अफेयर और छत्तीसगढ़ जीके के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को भी आप ज़रूर प्रेस।